और Kanpur से इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है। आपको बता दें कि सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां पर कैबिनेट मंत्री राकेश कुमार सचान ने कोर्ट में सरेंडर कर दिया है। ए सी एम एम तीन की कोर्ट में सरेंडर किया है राकेश कुमार सचान ने। बड़ी खबर जहां पर Kanpur से बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां पर कैबिनेट मंत्री सचान ने कोर्ट में सरेंडर कर दिया है। तो तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरीके से राकेश कुमार सचान ने सरेंडर कर दिया है। Kanpur से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां पर राकेश कुमार सचान ने सरेंडर कर दिया है। सूत्रों के हवाले से ये बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां पर राकेश कुमार सचान ने सरेंडर कर दिया है। और इसी खबर पर हमारे साथ जुड़ चुके हैं Kanpur के ब्यूरो चीफ अधिक अधिक जानकारी के साथ प्रभात। तो प्रभात, आप हमें ये बताइए कि राकेश कुमार सचान ने आज सरेंडर कर दिया है।
देखिए पल्लवी, मैं बताना चाहूंगा मामला है पूरी तरह से जो मामला इनका पुराना मामला है जिसमें उन्नीस सौ तिरानवे से सन दो हज़ार दो तक जब विधायक थे उस समय का ये मामला है। उस उस जो आर्म्स एक्ट का, के मामले में इनको एक साल की सजा सुनाई गई। तुरंत का अपडेट है Aaryaa news के पास। एक साल की जो सजा सुनाई गई है उस उस सजा में इन्होंने पचास हजार के बॉन्ड भरकर जमानत पा ली है।
बिल्कुल प्रभात, यहाँ आपसे ये जानना चाहेंगे कि राकेश कुमार सचान पर ये जो आरोप लग रहे थे अभी तक, वो कितने सही साबित हुए हैं और कोर्ट की तरफ से क्या कार्रवाई हुई है?
देखिए, कोर्ट की तरफ से अगर जो पल्लवी कार्रवाई की बात करी जाए तो कोर्ट ने एक साल की सजा सुनाई है जिसमें इन्होंने जमानत पचास हजार के जो बेल बॉन्ड है उसको भरकर इन्होंने जमानत पा ली है। और अगर जो बात करें इनके सजा में कितनी सत्यता थी या नहीं थी, तो अगर जो सजा कहीं ना कहीं जो मामला था वो सही था। और जो फरार होने की बात, इसमें क्या सत्यता थी, तो जब कल बातचीत राकेश सचान से करी गई थी तो उस बातचीत में उन्होंने बताया था कि मैं मैं पूरी तरह से जो बातें हैं निराधार है, लेकिन जो वहां के लोग और जो वकील बता रहे थे कि ये फरार हुए थे, तो कहीं ना कहीं दोनों में इनकी बात कितनी सत्यता है और वहां पे वकीलों की बात में कितनी सत्यता, ये तो ये तो देखने पर ही मालूम चलेगा। और जब बात करने की कोशिश करी गई राकेश सचान से, तो राकेश सचान ने इन चीजों को पूरी तरह से निराधार बताया।
प्रभात, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। एक तरफ जहां पर राकेश सचान अपने ऊपर लगे आरोपों को निराधार बताते हैं, वहीं दूसरी तरफ जाकर सरेंडर कर देते हैं। और ये बड़ी जानकारी खुलकर सामने आ रही है, जहां पर कैबिनेट मंत्री सचान ने सरेंडर कर दिया है। योगी सरकार के मंत्री माने जाते हैं राकेश सचान और इस तरीके के सर, सरेंडर करना एक बड़ी बात हो जाती है यहां पर।
कहीं ना कहीं योगी सरकार जो है और जीरो टॉलरेंस नीति पर कार्य कर रही है और यहाँ पर चाहे उनके मंत्री हो या आम जनमानस हो, कानून जो है वो कहीं ना कहीं बराबर तौर पर देखे जा रहा है। क्योंकि कैबिनेट मंत्री है यही और अन्य सरकारें होती तो मंत्रियों के लिए मुश्किल थी इतनी ना बढ़, बढ़ पाती, लेकिन योगी सरकार जो है वो उसमें इस तरह की जो मुश्किलें हैं वो आम जनमानस से लेकर मंत्री को एक बराबर रखकर योगी सरकार ने तोला है और मंत्री जी को भी कहीं ना कहीं करना पड़ा और एक साल की सजा भी सुननी पड़ी। और उसके बाद जो है जमानत की बात करें तो जमानत का बेल बॉन्ड पचास हजार का भरकर तब जमानत पाए हैं। अन्य सरकारों में कभी ऐसा नहीं होता था।
प्रभात, आपसे ये भी यहाँ पर जानना चाहेंगे कि राकेश सचान के ऊपर ये जो तलवार लटकी थी, अब ये पूरी तरीके से राकेश सचान पर हावी हो चुकी है। राकेश सचान सरेंडर कर चुके हैं। वहीं संजय निषाद का भी इसमें नाम सामने आया है। प्रभात,
देखिए, संजय निषाद की तो अभी तक नहीं है, लेकिन राकेश सचान की अगर बात करी जाए और हम फिर ही वही बात कर रहे हैं कि ये अगर तो योगी सरकार के अलावा कोई अन्य सरकार होती तो यही राकेश ना इनको कोर्ट जाना पड़ता और ना ही के फरार होने की जो बातें थी वो मीडिया में उड़ पाती और ये आसानी से सारी चीजें सुलझ जाती। लेकिन योगी सरकार का मामला था और योगी सरकार के कैबिनेट मंत्री हैं ये, चूंकि लघु लघु उद्योग के कैबिनेट मंत्री हैं और इनकी बात करें तो इन्होंने मतलब अगर ये अन्य सरकार होती तो इनके ऊपर इस तरह की कोई तलवार ना अटक लटक पाती और योगी सरकार ने आम जनमानस से लेकर मंत्री सबको एक बराबर लाकर खड़ा कर दिया है कि चाहे आप मंत्री हो चाहे है तो उसकी सजा और उसके उसके लिए जो कानून है वो एक बराबर मिलेंगे।
धन्यवाद प्रभात, इस तमाम जानकारी को आपने हमारे साथ साझा किया। तो बड़ी खबर आपको बता रहे जहां पर Kanpur से बड़ी खबर सामने आ रही है, कैबिनेट मंत्री राकेश कुमार सचान ने कोर्ट में सरेंडर कर दिया है। एस सी एम एम तीन की कोर्ट में सरेंडर किया है राकेश कुमार सचान ने। ये बड़ी खबर खुलकर सामने आ रही है। आपको बता दें कि योगी सरकार एक तरफ जहां पर जीरो टॉलरेंस की बात करती है, जीरो क्राइम की बात करती है, वहीं पर योगी सरकार के ही मंत्री हैं राकेश कुमार सचान, जिनके ऊपर ये तलवार लटकी है, ये हावी हो चुकी है और अब राकेश कुमार सचान ने कोर्ट में सरेंडर कर दिया है। और मेरे साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए Aaryaa news.